देखिए अगला आपके बुक में दिया गया है question number two question number two में क्या करा गया है कि how many words without and without meaning can we form using all the letters of the word equation एक word दिया गया है equation और उस equation में जितने भी word है उसे क्या करना है आपको यह एक word है equation इसी को आपको use करके और आपको word बनाना है ठीक है at a time so that the vowel and consonant occur together जहां पर कि जो vowel है और consonant है वो एक साथ जो है वो आ सके ठीक है मतलब कि vowel जो है वो एक तरफ और consonant एक तरफ तो टोटल नंबर उस लिटर कितने है लिगे देखिए पहले अब आप यह देखो कि इसमें से वावें कितने है नंबर और नंबर और अपने नंबर वावें कितने हैं तो वावें यहां पर है एक दो तीन चार पाच पाच क्या है वावें अब हम लोगों को इस टूटल यहां के आठों से क्या करना है एक वाड को त्यार करना है तो आप यह देखिए तब देखिए फाइब वावें और अर्रेंजमेंट अगर होगा तो कितने तरह से होगा फाइब के तरह से वही पर थ्री कांसुनेंट त्री कांसुनेंट आर्रेंजमेंट एमांग त्री कांसुनेंट तीन मेंसे कर थीन का त्री कशिया जाए तो कितना होगा थी प्रेंजमेंट न? और तरह से और five three वैड़्ेंटे अगर एर्रेंज करेंगे तो कितना तो ठरह से होगा तो यह क्रस्टेंग होगा यहां आपड यह जनने जो हो यहां और यहां तो आप यह ठीक्ट वादा यह द में टि टीन गडबा यहां अब और यह दा अन्भास कॉद्ट्ड आ इसको हुख इसको हम एरेंज कर सकते हैं इसमें इसको अरेंज कर सकते हैं तो यह नहीं तो तो दो तरह से यह यह लिए कि अगर मैं आपस में इसको अगर मैं एरेंज करता हूं तो वहां पर क्या होगा कि वह वह एंड अगर कॉंस्ट इंट इसको अगरेंज कर सकते हैं तब जो रिक्वाइड परमुटेशन होगा वह इतना होगा यह बताएं इसको कर सकते हैं कितने से और तीनों क्या हो जाएगा तो इसको आप जब पॉसिबल विरूंगा इसको क्या कर लेका यह इंची कर लेका चेर यह नहीं आपको